तुरई की सब्ज़ी तो अलग-अलग प्रकार के आपने ट्राई की होगी, लेकिन क्या आपने इसकी चटनी कभी ट्राई की है? ये चटनी इतनी टेस्टी बनती है ना कि एक रोटी के जगह आप दो रोटी आराम से खाओगी, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए फिर देर किस बात की, हम इसे बनाते हैं। तो मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हैं Ghar ka khana, और घर के खाने में मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ एक तुरई ली है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसे कर सकते हो। ज़्यादा क्वांटिटी में अगर आपको बनानी है तो ज़्यादा तुरई ले। इसे हमें साफ़ पानी से धो लेना है। सबसे पहले इसके ऊपर जो हार्ड पार्ट होता है उसे हटा लेना है। साफ़ पानी से धोने के बाद मैंने इसे इस तरह से कट कर लिया है। अब हमें इसमें डाल देना है हरी मिर्च। ये हम चटनी बना रहे हैं इसलिए मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में हरी मिर्चें यूज़ की है। आठ से दस हरी मिर्च का यूज़ मैं यहाँ पे करूँगी ताकि ये चटपटी चटनी बने। हम ये सब्जी नहीं बना रहे हैं, याद रखें, इसमें जितनी ज़्यादा चिली आप डालेंगे उतना ये टेस्टी बनेगा। तो अब डाल देते हैं इसमें आठ से दस लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा करी पत्ता। अब चलते हैं गैस की तरफ इसे बनाने के लिए। तो गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई रखी है, ये अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसी स्टेज में हम इसमें डाल देते हैं दो चम्मच तेल। अगर आपकी तुरई ज़्यादा क्वांटिटी में आपने यूज़ की है तो सारा जो हमने इसमें डाला हुआ सामान है ना, वो भी ज़्यादा क्वांटिटी में ले। तो मैंने एक ही तुरई के लिए यहाँ पे दो चम्मच तेल डाल दिया है। अब ये सारी चीज़ें हम डाल देते हैं हमें तेल में। तेल गरम हो चुका है। इस स्टेज में इन सारी चीज़ों को हमें इसमें डाल देना है और इसे फ्राई कर लेना है। तब तक आप एक काम करिएगा, अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में पहुंचे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दें। तो यहाँ पे इसे अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। तब तक फ्राई करना है जब तक ये इसमें जो हमने हरी मिर्च डाली है वो अच्छे से फ्राई ना हो। तो आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अभी इस स्टेज में हम कर देते हैं गैस की फ्लेम को ऑफ। यहाँ पे गैस को बंद कर दें और इसमें डाल दें जीरा। ये अक्खा जीरा मैंने यूज़ किया है, कच्चा वाला, आधा चम्मच। तो इसमें डाल देते हैं और इसी तेल में ये अच्छे से फ्राई भी हो जाएगा। थोड़ा सा कच्चापन इसका बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने लास्ट में डाल दिया है। अब हमें इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस हम इसकी कर देंगे। तो यहाँ पे ये हल्का सा ठंडा हो चुका है। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस करने के लिए।
तो यहाँ पे मैंने लिया है एक ओखली और ओखली में इसे डाल देते हैं। हमें इसे पीसना है, लेकिन ओखली में ही पीसना है, मिक्सर में नहीं। अगर आपने इसे मिक्सर में पीसा तो ये बहुत ही बारीक बन जाएगा और टेस्ट इतना अच्छा नहीं आएगा। हमें इसे दरदरा पीसना है, इसलिए मैंने ओखली का यूज़ किया है। आप भी इसे ओखली में पीस सकते हो या तो जो कढ़ाई हमने ली थी उसमें भी पीस सकते हो, चाहे तो तवे के ऊपर भी पीस सकते हो। तो मैंने इसमें डाल दिया है एक टीस्पून आमचूर पाउडर और टेस्ट के अनुसार नमक। अब हमें इसे कूट लेना है, इसकी दरदरी पेस्ट बनानी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इसकी पेस्ट बना ली है। बहुत ही टेस्टी और यम्मी ये चटनी बनके हमारी रेडी है। अब निकालते हैं इसे बाउल में। आप चाहे तो इसके ऊपर फिर से तड़का लगा सकते हो, लेकिन ऑयल यहाँ पे जितना हमें चाहिए बिल्कुल उतना ही मैंने डाल दिया है। ऑयल ज़्यादा हो जाएगा इसलिए मैंने ऊपर से इसे तड़का नहीं लगाया है। आप चाहे तो लगा सकते हो अगर आपको पसंद है। आप देख सकते हो इसका टेक्सचर, इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो सोच सकते हो खाने में ये कितनी अच्छी होगी। एक रोटी के जगह आप दो रोटी आराम से खाओगे, ये मेरी गारंटी है। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इसे चाहे तो आप गेहूं की रोटी के साथ में, ज्वार के रोटी के साथ में, बाजरे की रोटी के साथ में, चाहे तो चावल के साथ में या खिचड़ी के साथ में, किसी भी चीज़ के साथ में आप इसे एंजॉय कर सकते हो। इतनी यम्मी ये बनती है, बहुत ही चटपटी और मज़ेदार ये चटनी बनके हमारी रेडी है। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में पहुंचे। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही चटपटी और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।